नमस्कार फ्रेंड्स, मैं Dr Ameet Kumar Dubey, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे जिसका नाम है डॉक्टर अमित के दुबे। आज हम बात करेंगे कि आपका मुंह गुटखा तंबाकू से नहीं खुल रहा है तो फिर क्या उपाय किया जाए जिससे कि आपका मुंह पूरा खुलने लगे। मैं इस वीडियो में सिर्फ तीन उपाय आपको बताऊंगा और तीन उपाय करने से, वो तीन उपाय अगर आप करेंगे तो 101% आपका मुंह जरूर खुलेगा, अन्यथा मैं ये वीडियोस बनाना बंद कर दूंगा। ये चैलेंज है आप लोगों को। अगर ये उपाय आप प्रॉपर करने लगे और आपका मुंह प्रॉपर खुलने लगेगा, चाहे वो आपके मुंह के अंदर एक फिंगर ही क्यों ना जा रहा हो, आपका मुंह प्रॉपर खुलने लगेगा। ये चैलेंज है। तो जैसे कि आपको पता होता है कि सबसे पहले हम ये जानते हैं कि गुटखा में ऐसा क्या होता है जिससे कि आपका मुंह बंद होने लगता है। तो जो गुटखा आप खाते हैं उसमें 90% सुपारी होता है और सुपारी से ही आपका मुंह प्रॉपर बंद होने लगता है। सुपारी में एरिकोलिन नाम का सब्सटेंस होता है जो कि आपके मुंह के अंदर फाइब्रोटिक बैंड को डेवलप करता है। ये चीज मैंने आपके बहुत सारे वीडियोस में बता चुका हूं। और आपको एक चीज और नहीं पता होगा कि हमारे देश में लगभग ओरल कैंसर, जो कैंसर से जो मौतें होती हैं, 2% मौतें कैंसर से होती हैं, उसमें 2% में 66% जो है सिर्फ mouth कैंसर से पेशेंट मर रहे हैं और उसका मेन रीजन होता है आपका oral submucous fibrosis ही। लेकिन मैं आपको अभी भी बता रहा हूं कि oral submucous fibrosis कभी भी कैंसर में परिवर्तित नहीं होता है। फिर क्या होता है, अगर oral submucous fibrosis cancer में परिवर्तित नहीं होता है तो ये कैंसर मुंह में होता कैसे है? Oral submucous fibrosis सिर्फ 7 से 22% कैंसर में परिवर्तित होता है। बाकी जो होता है आपका मुंह धीरे धीरे करके छोटा हो जाएगा और उसके बाद अगर मुंह के अंदर छाला भी होगा तो वो आने वाले समय में कैंसर में बदल सकता है, ये आप मान के चलिएगा। इसलिए oral submucous fibrosis को ठीक करना बहुत जरूरी है। अब आते हैं कि वो तीन उपाय कौन से हैं जो कि oral submucous fibrosis को 101% ठीक कर सकते हैं। नंबर एक पे उपाय होता है कि आप पान, तंबाकू, गुटखा, सुरती, सुपारी जो भी खाते हैं उसको छोड़ना है, उसको अपनी हैबिट को ब्रेक करना है। और आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? अगर आपको हैबिट ब्रेक करना है, पान, तंबाकू, गुटखा, सुरती, सुपारी छोड़ना है तो वो अपने मन बना के आपको छोड़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि पान, तंबाकू, सुरती, सुपारी छोड़ना है तो उसको छोड़ के हम लौंग खाने लगेंगे, इलायची खाने लगेंगे, या कुछ सुपारी गुटखा छोड़ करके हम तंबाकू खाने लगेंगे, या तंबाकू खा रहे हैं तो उसको छोड़ करके हम सिगरेट पीने लगेंगे, या सिगरेट पी रहे हैं तो उसको छोड़ के हम ड्रिंक करने लगेंगे। ऐसा नहीं है कि उसके जगह पे कोई भी एक हैबिचुअल या हैबिट बनाने वाली चीज़ आपको लेनी है, वो सब नहीं लेना है और आपको वैसे ही ठीक होना है।
अपने इच्छा शक्ति से। इच्छा शक्ति से कैसे ठीक होना है, इस पे भी मैंने वीडियोस बनाई हुई है, आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस oral submucous fibrosis पे हम बनाए हैं और उसको आप जाके देख सकते हैं और चेकआउट कर सकते हैं। नंबर दो पे उपाय आता है कि नंबर दो पे आपका सबसे अच्छा होता है कि आप एक्सरसाइज कीजिए। Oral submucous fibrosis में एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, उतनी ही ज़रूरी है जितना कि इंसान को पानी पीना ज़रूरी होता है। अगर इंसान दो से तीन दिन तक पानी ना पिए तो हंड्रेड परसेंट की डेथ होना शुद्ध हो जाएगा। लेकिन आप अगर पानी पी सक जितना ज़रूरी पानी है उतना ही ज़रूरी oral submucous fibrosis को ठीक करने में एक्सरसाइज है। बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जो दवा खाते हैं, गुटखा छोड़ देते हैं, लेकिन एक्सरसाइज नहीं करते हैं। तो एक्सरसाइज भी आपको जो करनी है, आपको mouth फुलाने वाली एक्सरसाइज करनी है, आपको आइसक्रीम स्टिक वाली एक्सरसाइज करनी है, आपको बैलून वाली एक्सरसाइज करनी है और आपको ऑइंटमेंट लेकर के दोनों साइड के गालों में मसाज करने वाली एक्सरसाइज करनी है। इन चारों एक्सरसाइज में से कोई दो एक्सरसाइज करके आप अपने oral submucous fibrosis को ठीक कर सकते हैं। लेकिन मैं ये भी बोलूँगा कि जोश जोश में बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज मत कीजिएगा और बहुत ज़्यादा हार्ड एक्सरसाइज मत कीजिएगा। हार्ड एक्सरसाइज का मतलब है कि बहुत ज़्यादा मुंह खोलने की जल्दी जल्दी कोशिश मत कीजिएगा, नहीं तो ये और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। एक्सरसाइज पे भी वीडियो मैंने बनाई हुई है, इस वीडियो को जाके प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद नंबर तीन पे आता है कि नंबर तीन पे आप हैबिट ब्रेक कर दिए, एक्सरसाइज कर रहे हैं और फिर आप जो हम आपको मेडिसिन प्रोवाइड कराते हैं उस मेडिसिन को ले करके हंड्रेड एंड वन परसेंट आप आपका oral submucous fibrosis ठीक हो सकता है। अगर ग्रेड वन का है तो ये आपका तीन महीने में oral submucous fibrosis ठीक होगा, ग्रेड टू का है तो ये आपका मान के चलिए चार से पाँच महीने लगेंगे, ग्रेड थ्री का है तो छः से सात महीने और ग्रेड फोर का है तो लगभग एक साल में आपका oral submucous fibrosis ठीक हो सकता है। और हंड्रेड एंड वन परसेंट बस ये तीनों चीजें, ये तीनों उपाय आपको कंटिन्यू करना है। हमारी भेजी हुई दवाएं आपको करनी है, वो दवाएं आपको आयुर्वेद चाहेंगे तो ayurvedic मिल जाएगा, होम्योपैथी सबसे बेस्ट है इसके लिए, oral submucous fibrosis के लिए, और आपका एक्सरसाइज बेस्ट है और साथ में हैबिट को ब्रेक करना बेस्ट है। आपको हम दवाएं प्रोवाइड कराते हैं, साथ में आपके डाइट चार्ट को, डाइट के प्लान को भी बताते हैं कैसे कैसे खाना है, कैसे कैसे खाना खाना है, क्योंकि जब तक आपका oral submucous fibrosis ठीक नहीं होता है तब तक हम आपको आपके साथ में बने रहते हैं। ऐसा करके हम आपके oral submucous fibrosis को हंड्रेड एंड वन परसेंट जो एक विरोधी कंडीशन है, मतलब कि ठीक होना ही नहीं है, ऐसे से आपको निकाल करके हंड्रेड परसेंट ठीक करना, ये हमारी जिम्मेदारी है और ये हम करते हैं और कई लोगों का हमने किया हुआ है। आज की वीडियो में इतना ही, आने वाले वीडियोस में नए नए टॉपिक बात करेंगे, जिसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।